थम्स अप देगा तब शुरू करेंगे।
अरे उस पर देखिए ना विनीत जी ट्विटर पे देखा करिए ना।
क्या चीज?
यहाँ पे आ जाएगा ना लाइव।
इतना हम लोग टेक्निकली स्मार्ट होते तो मैं इधर बैठा होता, आप इधर बैठी होती।
हो गया हो गया देखिए अभी। विनीत जी देखिए ना।
हाँ जी, रेडी?
हाँ हाँ शुरू।
नमस्कार साथियों, आज हम दो मुद्दों पर आपसे चर्चा करेंगे, एक अंतर्राष्ट्रीय और एक राष्ट्रीय महत्व का। मैं चीन पर आपसे चर्चा करूँगा, चाइना पे चर्चा, और मेरी साथी सुप्रिया जी जो कर्नाटक में आप लोग देख रहे हैं उस पर चर्चा करेंगे। ये प्यार ना होगा कम, जिनपिंग तेरी कसम, ये हमारे मोदी जी की तरफ से एक गाना आज चीन को पेश है। कितने ही कर ले सितम। <laughs> गलवान में, अच्छा ये एक तरफा प्यार है ऐसा लगता है, मोदी जी का चीन से बड़ा एक तरफा प्यार लग रहा है, वन वे ट्रैफिक। गलवान में चीन हमारी सीमा के भीतर आकर बैठा, फिर 20 जवान, बहादुर जवान शहीद भी हुए। उसके बाद क्लीन चिट प्रधानमंत्री ने दी। उसके बाद जयशंकर जी ने तो नतमस्तक हो गए पूरी तरह से, या वो तो बड़ी इकोनॉमी है, हम तो छोटी इकोनॉमी, हम उनसे कैसे मुकाबला करें। तो जो नुकसान प्रधानमंत्री जी ने क्लीन चिट चीन को देकर पहुँचाया हिंदुस्तान को, उससे दोहरा नुकसान जयशंकर जी के इस स्टेटमेंट से हुआ, ना केवल चीन को बल्कि ऐसे तमाम ताकतों को जो शायद हिंदुस्तान से उनकी अर्थव्यवस्था बड़ी हो या किसी और स्तर पर वो हमसे ज्यादा मजबूत हो। अब उनके मन में ये आ गया कि हिंदुस्तान मजबूत देश पर कभी जवाब नहीं देता, वो साहस नहीं दिखाती हिंदुस्तान की राजनीतिक नेतृत्व। बात लाल आँख की थी, हमने कल देखा कैसे लाल कालीन बिछाए गए चीन के जो विदेश मंत्री हैं उनके स्वागत में। आप झूला झूलते, हमें कोई दिक्कत नहीं, मेहमान है, आप झूलिए, लेकिन आज आप एलएसी पर वार्ता चीन से कर रहे हैं, देश की संसद में आप ये चर्चा करना पसंद नहीं करते। सत्रह राउंड वार्ता आपकी चीन से मिलिट्री स्तर की हो चुकी है, नतीजा क्या निकला आप देश को नहीं बताना चाहते। और जब आप कहते हैं कोई घुसा ही नहीं, तो ये बातचीत एलएसी के किस मुद्दे पर चल रही है?
या तो आपने तब झूठ बोला था, माफी मांगिए, या आप कुछ अब छुपा रहे हो, बताइए। दोनों में से एक चीज हो सकती है। ऐसा तो हो नहीं सकता कि जब कोई घुसा ही नहीं तो आप यूँ ही बातचीत करने चले गए, मिलिट्री लेवल, कोई मजाक तो होता नहीं है। तीन साल पहले 20 अप्रैल 2020 को जिन पॉइंट्स पर हमारी सेना, हमारे फोर्सेस गश्त लगा पाते थे, आज तीन साल होने वाले हैं, अगले महीने की 20 तारीख को हो जाएँगे, नहीं लगा पा रहे। पैंसठ पेट्रोलिंग पॉइंट्स में से 26 हमारी कंट्रोल से, हमारे हाथ से जा चुके हैं। ये सब, सब तथ्य सबको मालूम है। ऐसा नहीं कि कोई पहली बार आपने सुने या पहली बार मैंने बोले हैं। ना केवल कांग्रेस पार्टी के मंच से विशेषज्ञ बता चुके हैं, सैटेलाइट इमेजरी बता चुकी है, सेवानिवृत्त सैन्य अधिकारी बता चुके हैं, स्ट्रैटेजी जो समझते हैं, जियोपॉलिटिक्स जो समझते हैं, वो आपसे बार-बार बात करते रहते हैं, बताते रहते हैं आपको। डेप्सांग प्लेन्स के patrolling points PP ten, PP eleven, PP eleven A, PP twelve, PP thirteen पे अब हमारे जवान नहीं जा सकते। ये यथास्थिति, ये स्थिति है, वस्तु स्थिति चीन की, हमारे बॉर्डर पे चीन के साथ ये है। और हॉट स्प्रिंग्स और घोघरा में पेट्रोलिंग पॉइंट 15 और पेट्रोलिंग पॉइंट 17 ए हमारे नियंत्रण से बाहर जा चुका है। Chinese foreign minister is on Indian soil. The Indian EAM, External Affairs Minister, is discussing the LAC with them. We want to know whether PP10, PP11, PP11A, PP12, PP13 of Depsang Plains and PP15 and PP17A of Hot Springs and Gogra. Are we raising it strongly enough to get these patrolling points back? And then, of course, जो चाइना ने जो जम्फेरी रिज, जिससे सिलीगुड़ी कॉरिडोर हमारा खतरे में आ गया है, जो गेटवे है नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स पर, बड़े खुश थे कल प्रधानमंत्री जी, मुस्कुरा रहे थे कि हम जीत गए, हम जीत गए नॉर्थ ईस्ट। आप नॉर्थ ईस्ट का चुनाव जीत जाएँ और पूरा नॉर्थ ईस्ट हार जाएँ, इस स्थिति पे आप ले आए हैं। ये सिलीगुड़ी कॉरिडोर जो होता है ये सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है हमारे लिए, हमारे हितों के लिए, हमारे नॉर्थ ईस्ट के हितों के लिए। आपके लिए सिर्फ चुनाव जीतना महत्वपूर्ण है और नॉर्थ ईस्ट भले आप पूरा देश हार जाए उनको कोई आपत्ति नहीं। क्या इस पर चर्चा होगी?
और जो 26वीं meeting working mechanism for consultation and coordination on India China border affairs हुई थी, क्या उसमें 20 अप्रैल 2020 से पहले की यथास्थिति के बारे में चर्चा हुई? अगर हुई तो चीन ने क्या बोला और हमने प्रत्युत्तर में क्या बोला? यह सब बातें देश जानना चाहता है। आप लाल कालीन बिछाइए, चलिए वो भी हम बर्दाश्त कर लेंगे। आप लाल आँख नहीं दिखा सकते, हम वो भी बर्दाश्त कर लेंगे। हमें मालूम है कि आप को पसंद है चीन, हमें आपके रिश्ते मालूम है चीन से। हमें यह मालूम है जब आप गुजरात के मुख्यमंत्री थे तो आप क्यों बार बार वहाँ जाते थे। हमें मालूम है कि आपको अमेरिका से वीजा नहीं मिल रहा था, हमें मालूम है आपको लंदन का वीजा नहीं मिल रहा था, यूके का। हमें मालूम है आपको चीन से वीजा मिल जाता था, आप चले जाते थे बार बार। स्मार्ट सिटी बनवाएँगे जी, गुजरात के मुख्यमंत्री उस वक्त कहते थे चीन हमारी मदद करेगा गुजरात में स्मार्ट सिटी बनाने की। गुजरात में तो स्मार्ट सिटी नहीं बनी, अरुणाचल प्रदेश में चीन की एक स्मार्ट सिटी बन गई। ये ये देखिए आप फर्क। तो वादा तो मोदी जी ने ठीक किया था कि स्मार्ट सिटी बनवाएँगे, वो हम समझे नहीं थे कि वो चीन बनाएगा हमारी टेरिटरी में आकर। और ये भी हमें सैटेलाइट पिक्चर्स से मालूम पड़ता है। हमारे सरकार ने कोई सर्वदलीय बैठक बुला के नहीं विश्वास में लिया कि साहब ऐसा हो गया है, बताइए अब आगे क्या करना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं हुआ। बाहर के सैटेलाइट इमेज से हमें मालूम पड़ता है, फिर दो दिन डिबेट्स होती हैं, चार पाँच बार हम प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, आठ दस दिन हम संसद में अपना बहस करने के लिए उनको मजबूर करने की कोशिश करते हैं, फिर हमें बाहर कर दिया जाता है संसद से, कभी-कभी जहाज से उतार दिया जाता है हम जैसे लोगों को, लेकिन इस पर चर्चा नहीं होती। ये स्थिति चीन के साथ बनाई है। और जयशंकर जी को एक आखिरी में मैं सलाह दूँगा, उसके बाद सुप्रिया जी आपसे बात करेंगी। अर्थव्यवस्था छोटी हो सकती है, हमारी सेना का कलेजा बहुत बड़ा है, उसको कम मत आंकिए, हमारी सेना के कलेजे का अपमान मत करिए। आइंदा जब मुँह खोलें तो सोच समझकर बोलें। जयशंकर जी पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, डिप्लोमेट रहे हुए हैं। डिप्लोमेट को सिर्फ एक चीज की ट्रेनिंग सबसे अच्छी होती है कि कब क्या और कितना बोलना है, नपा तुला बोलने की एक ट्रेनिंग होती है डिप्लोमेट को। उस ट्रेनिंग के साथ भी उन्होंने धोखा किया है इस तरह की हल्की बात करके। मैं सुप्रिया श्रीनेत जी से आग्रह करूँगा कि वो अपना मुद्दा उठाएँ।
बहुत धन्यवाद आपका पवन जी। आप सब लोगों ने देखा होगा आज सुबह से आप ही के चैनल चला रहे हैं और पूरे मीडिया और सोशल मीडिया पर है कि कैसे कर्नाटक में एक बड़ा स्कैम फिर से सामने आया है। मुझे नहीं पता आप लोगों में से कितने लोगों ने इस्तेमाल किया है, लेकिन मैसूर का जो सैंडल सोप गोल गोल आता है बड़ा ही बढ़िया होता है और बहुत सुगंधित होता है। बचपन से मैंने तो बहुत अच्छे से देखा है और देखा है बहुत लोगों को इस्तेमाल करते हुए। आज भाजपा की ये कृपा रही है कर्नाटक में कि उस संदल के साबुन में भी भ्रष्टाचार की दुर्गंध भर दी गई है। और आपको सिलसिलेवार तरीके से बता देते क्या हुआ है और ये कितना भयावह है कर्नाटक के लिए, जहाँ पर दो दिन पहले मोदी जी थे, हाथ पकड़ के चल रहे थे येदियुरप्पा जी का, वही येदियुरप्पा जी जिनको करप्शन के चार्जेस पर घर बिठाया गया था, आज हाथ पकड़ के चल रहे हैं। और वही कर्नाटका जहाँ पर आज गृह मंत्री अमित शाह जी कुछ कांग्रेस के खिलाफ फिर से आग उगलते हुए दिखाई दिए थे। उसी कर्नाटक में भाजपा के एमएलए माडल विरूपक्षप्पा के लड़के प्रशांत माडल, जो एक्चुअली कर्नाटक एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज के अधिकारी हैं, वो 40 लाख की ब्राइब, 40 लाख की घूस लेते हुए रंगे हाथों पकड़े गए। और ये घूस ऐसी वैसी घूस नहीं थी, ये किसी फलाने ने ढिमकाने ने नहीं बताया था। इस घूस के बारे में टिप ऑफ देने वाले भी श्रेयस कश्यप थे, जिनका ये टेंडर था, जो टेंडर के थ्रू आ रहे थे, उनसे 81 लाख की डिमांड करी गई थी। ये शायद पहला इंस्टॉलमेंट आया था 40 लाख का, लेकिन बात 40 लाख पे नहीं टिकती है, क्योंकि पिछले 24 घंटे में एमएलए साहब के लड़के, उनके घर, उनके सहयोगियों के यहाँ से करीब 7 करोड़ 20 लाख रुपए बरामद किए जा चुके हैं अभी तक। ये छोटी मोटी रकम नहीं है। ये टेंडर को लेकर जो हेराफेरी होती है, जिसको पेसीएम सरकार कहा जाता है, ये उनकी असलियत है। और इस सरकार की असलियत बताना इसलिए जरूरी है क्योंकि हमने इनको 40% कमीशन वाली सरकार कहा तो इनको बड़ी आपत्ति हुई, लेकिन ये हमारे शब्द नहीं थे। ये कर्नाटक की कॉन्ट्रैक्टर एसोसिएशन, जो रिकॉग्नाइज संस्था है कर्नाटक सरकार की, उन्होंने लिखित में प्रधानमंत्री मोदी को ये लिख कर दिया है कि कर्नाटक के हर कॉन्ट्रैक्ट में 40% कमीशन देना पड़ता है। दो लोगों ने आत्महत्या तक करी है तंग आकर, और आत्महत्या करने वालों में कांग्रेस के कार्यकर्ता नहीं थे। <clears throat> आपको याद होगा संतोष पाटिल जी का नाम, बड़े कमिटेड भाजपा के कार्यकर्ता थे, उन्होंने कुछ काम किया, उनसे भी 40% कमीशन वसूल किया गया, उन्होंने भी प्रधानमंत्री को चिट्ठी लिखी और अंततोगत्वा उन्होंने खुदकुशी कर ली। ईश्वरप्पा <clears throat> जो पीडब्ल्यूडी के मंत्री होते थे, उनको आनन फानन में हटाया गया था, फिर इन्होंने ही क्लीन चिट देकर वापस ईश्वरप्पा जी को मंत्री बना दिया। यह असलियत है सरकार की 40%। और कमीशनों को गिनाने पर आ जाऊँ और स्कैमों को गिराने, गिनाने पर, तो पीएसआई का स्कैम हुआ है, मोलासिस का स्कैम हुआ है, लेबर डिपार्टमेंट का स्कैम हुआ है, तमामों ऐसे स्कैम हुए हैं जिससे कर्नाटक सरकार घिरी हुई है। यह कर्नाटक ही है जहाँ पर सड़कों पे गड्ढे नहीं है, गड्ढों में सड़क ढूंढनी पड़ रही है इन सारे स्कैमों के चलते। लेकिन वापस अगर इनकी बात करी जाए, जो प्रशांत माडल जी पकड़े गए हैं, उनके पिता अभी भी फरार हैं, विधायक हैं, और विधायक ही नहीं है, वो चेयरपर्सन है Karnataka soap and detergent limited के, और उसी ऑर्गेनाइजेशन ने, उसी संस्था ने टेंडर इनवाइट किए थे और उन्हीं टेंडरों के लिए इक्यासी लाख की घूस मांगी गई थी, 40 लाख आ गई थी, बाकी दाम और आना था, लेकिन 7 करोड़ 20 लाख रुपए कैश में पकड़ा गया। ये कर्नाटक के लोकायुक्त ने पकड़ा है। इसके बारे में भारतीय जनता पार्टी के सामने सुई टपक सन्नाटा, एक शब्द नहीं बोला जाएगा। जो करप्शन की बड़ी बड़ी बातें करते हैं, ना अडानी का बोलते हैं, ना भ्रष्टाचार का ब बोलते हैं, एक शब्द आपको बीजेपी के कार्यकर्ताओं से, बीजेपी के नेताओं से, बददिमाग प्रवक्ताओं से, गृह मंत्री से, प्रधानमंत्री से नहीं सुनाई देगा। अब सुनने में आता है कि भाई येड्डी जी, जिनके खिलाफ तमाम भ्रष्टाचार के चार्जेस हैं, जिनका हाथ पकड़ के अब प्रधानमंत्री चल रहे हैं, वो अब कैंपेन कमेटी के भी चीफ बना दिए जाएँगे। तो जब चुनाव आता है तो भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार एक तरफ, लेकिन असलियत जो है वो ये बयां कर रही है कि लोगों ने खुदकुशी करी है, लोगों की जान चली गई है, लेकिन कमीशन पे कमीशन खाया जा रहा है। अगर 40% कमीशन इक्यासी लाख रुपए था तो कितने का टेंडर था, ये हम सब लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। और टेंडर का पैसा लेने वाले उस डिपार्टमेंट के हेड के सुपुत्र थे। और एक बड़ी पते की बात है, ये मुझे यहाँ आते वक्त पता चला कि जो प्रशांत मॉडल नाम के व्यक्ति हैं, जो एमएलए साहब के सुपुत्र या कुपुत्र जो कह लीजिए हैं, जो लेते हुए पकड़े गए हैं, वो Bangalore water supply and sewage board में भी ऑफिसर रह चुके हैं। और सबसे मतलब क्या विडंबना की बात होगी कि वो एंटी करप्शन ब्यूरो में भी मेंबर रह चुके हैं, वहाँ पर भी वो कार्यरत थे। तो anti corruption bureau of Karnataka का ये हाल है कि वहाँ के अधिकारी, क्योंकि वो एमएलए के लड़के हैं, भ्रष्ट सरकार का एक हिस्सा है, भ्रष्ट सरकार का एक अंग है, वो 40 लाख की घूस लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार होते हैं और उनके सहयोगियों से, उनके घर के यहाँ से 6 करोड़ रुपए अलग से करीब 7 करोड़ 20 लाख रुपए मिलता है। मैं पूछना चाहती हूँ, आप इस तरह से कर्नाटक का चुनाव लड़ेंगे? और कर्नाटक की जनता त्रस्त है, कर्नाटक की जनता को पता है 100 रुपए का काम है तो 40 रुपए तो पहले कमीशन में खिलाना ही पड़ेगा, और जनता ने मन बना लिया है बदलने के लिए। जो दो बार बार दौड़े दौड़े लपके लपके कभी प्रधानमंत्री, कभी गृह मंत्री, कभी फलाने, कभी ढिमकाने जा रहे हैं, कितनी भी बार चले जाइए, कितनी रैली कर लीजिए, कितने रोड शो कर लीजिए, जब जनता मन बना लेती है तो निकाल के बाहर ही करेगी आपको। हमने लगातार कर्नाटक की जनता के साथ उनकी आवाज में आवाज मिलाने का काम किया है, भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज उठाने का काम किया, और हम आज भी वही कर रहे हैं। और यह जवाबदेही तय होनी चाहिए कि कैसे एक डिपार्टमेंट का हेड जिसने की टेंडर इनवाइट किया था उसी का लड़का इतनी बड़ी घूस लेते हुए पकड़ा जाता है। आपके सवालों का स्वागत है। दोनों सुओमोटो पे अगर पहले हो तो बेटर रहेगा।
China thing? I did actually, but I'll still, yeah. Hmm? Ah, ah, sure, sure. We've uh, witnessed how the Prime Minister of India ended up compromising national interests when he gave that clean chit to China. I don't think this country will ever forget that dark day in our history. As if that was not enough, Mr. Jaishankar, in a podcast interview, said that China is a bigger economy. And in his words, what am I going to do as a smaller economy? I'm going to pick up a fight with the bigger economy. It is not a question of being reactionary, it's a question of common sense. These were his words, unquote. So between the two of them, they have deeply compromised India's interests vis-a-vis China. Now the Chinese foreign minister is on Indian soil. There is a red carpet welcome to him instead of showing him red eyes. Instead of asking him, when will our territory be restored to us? 26 out of 65 patrolling points are no longer in our control. I hope Mr. Jaishankar, without batting an eyelid, without thinking of the size of the economy, without getting scared, without getting bogged down, is questioning the, his counterpart about these 26 patrolling points. These patrolling points are in Gogra Hot Springs, are in Depsang Plains. The status quo ante before the 20th of April 2020 must be restored. There have been 17 rounds of talks, military level talks. And if we were to take our Prime Minister seriously, if nobody entered our territory, what are these talks being held for? Why is Mr. Jaishankar talking to his counterpart on the LAC issue? Yes, you can talk to your counterpart on the LAC issue, but you cannot take the parliament into confidence because the LAC is an important issue for every single Indian. You cannot take your own country into confidence. You cannot call an all-party meeting. So these are very valid questions which affect every single Indian, and the Congress party will not shy from asking, from demanding answers, because the Prime Minister, even when he was the Chief Minister of Gujarat, showed tremendous love for China.
Well, I'm afraid it's a one-sided love, and I hope the Prime Minister realizes that. The exports over the last one year have gone up. You say that you banned some apps, but look at the export figures. In my press release, I've, I'm releasing those figures also. So these are the questions that the government of India must answer to the people of India first. And we hope the interests of India will not be compromised anymore by a weak, politically very weak government. Your questions, please.
पवन जी, क्या आप चाहते हैं कि जब तक सीमा विवाद का समाधान नहीं होता है तब तक भारत और चीन के बीच कोई बातचीत नहीं होनी चाहिए?
बातचीत आप कीजिए, अपनी शर्तों पर कीजिए। 26 पेट्रोलिंग पॉइंट्स पैंसठ में से आपके नियंत्रण से बाहर जा चुके हैं, उस पर जवाब मांगिए। पूरा देश आपके साथ खड़े होने को तैयार है, आप सीधा खड़ा होना सीखिए। विपक्ष आपका साथ देने को तैयार है, आप लाल आँख दिखाने की हिम्मत जुटाइए। फौज आपकी मजबूत, विपक्ष आपका मजबूती से आपके साथ खड़ा हो। संसद में अगर चर्चा होती तो आप ही के, आप ही को ताकत मिलती। आप चीन को बता सकते थे कि भाई हम पर डोमेस्टिक प्रेशर भी बहुत आ रहा है, इसका हमें जवाब चाहिए। हम स्टेटस को एंटी अप्रैल 2020 से पहले की यथास्थिति पर स्पष्टीकरण चाहते हैं। हम चाहते हैं कि जब चीन से हिंदुस्तान के मंत्री बात करें तो दब कर बात नहीं करें। जो मंत्री पहले ही सार्वजनिक रूप से बयान दे चुका है कि हम तो छोटी इकोनॉमी है, छोटी अर्थव्यवस्था है, हम उनसे कैसे लड़ सकते हैं, वो किस तरह से आँखों में आँखें डाल करके बात कर सकता है, मुझे आप इसका जवाब दीजिए। बात तो तब करिए जब आप किसी की आँखों में आँखें डाल के बात कर सकते हैं, नहीं तो आप बात मत करिए, फिर आप नाकाबिल हैं बात करने के। जाइए 2024 के बाद हम बात करेंगे।
पवन जी, अ, कल और आज दो बयान सामने आए। प्रधानमंत्री ने कल कहा कि विपक्ष कहता है मर जा मोदी, जनता कहती है मत जा।
कौन बोल रहा है ऐसा? मोदी जी को एक चस्का लग गया है, विक्टिम बन जाएँ। कोई कुछ नहीं बोल रहा उनकी तरफ तो भी अरे मेरे को गाली दे दी, मुझे गाली। कौन दे रहा है आपको गाली? किसी को कोई रुचि नहीं है आपको गाली देने में। हमारे मुद्दों पर जवाब दीजिए आप। हम बेरोजगारी पे आपसे सवाल पूछते हैं, हम चीन पर आपसे सवाल पूछते हैं, हम महँगाई पर आपसे सवाल पूछते हैं। इलेक्शन खत्म होते ही आप रसोई गैस का कीमत बढ़ा देते हैं, हम उस पर सवाल पूछते हैं, उस पर जवाब देने की हिम्मत नहीं है आप में। फिर आके कहते हैं मुझे गाली दे दी। किसी ने आपको गाली नहीं दी, ये हमारी परंपरा नहीं है, हमारे संस्कार नहीं है। आपके क्या संस्कार हैं आप जानिए।
इसी कड़ी में दूसरा आज बयान आया है अमित शाह जी का कर्नाटक में, जिन्होंने कहा कि कांग्रेस इतनी बुरी तरह हार रही है कि दूरबीन लेकर के नहीं दिख रही है।
हाँ, देखा था अभी महाराष्ट्र में 33 साल बाद जो सीट हमने जीती, इन्हीं से जीती है हमने। देखा हमने बंगाल में इक्यावन साल बाद हमने एक सीट जीती है, इन्होंने नहीं जीती वो। हमारी तो सीटें पूर्वोत्तर में भी बढ़ी है पिछली बार से। हाँ, हम ये कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा नहीं कर पाते हैं। आपके पास धन दौलत ज्यादा है, इलेक्टोरल बॉन्ड सब आप ही के पास जाते हैं। कल तो सुप्रीम कोर्ट ने अच्छा झटका आपको दिया, इलेक्शन कमीशन कैसे अपॉइंट होना है उस पर। तो अब भी अगर आपको अहंकार के घोड़े पे सवार होकर इस तरह की टिप्पणियाँ करनी है तो करिए।
बंगाल तक चले गए आप। ममता बनर्जी कल जो परिणाम आए चुनाव के, उसके बाद वो कह रहे हैं कि 2024 में हम किसी से कोई गठबंधन नहीं करेंगे क्योंकि कांग्रेस को वोट देना मतलब बीजेपी को ही वोट देना। एक तो ये, और दूसरा सर जो निशिकांत दुबे ने विशेषाधिकार हनन की नोटिस दिया था राहुल गांधी को लेके, उस पर एक्शन शुरू कर दिया।
देखिए, ममता जी की पार्टी तो वही चलाएँगी ना, हम तो नहीं चला सकते। जो उनको निर्णय लेना लें। हमने नॉर्थ ईस्ट में देखा, हमने गोवा में देखा, कौन किसकी मदद कर रहा था वो दिख रहा था। अभी कल जो रिजल्ट आए हैं वो अगर आप थोड़ा सा सिर्फ सरसरी ढंग से भी अगर उसका विश्लेषण करें तो आपको सब समझ में आ जाएगा कि कौन किसकी मदद कर रहा है। हम अपनी पार्टी चलाएँगे, हम अपनी पार्टी के निर्णय लेंगे, वो अपनी पार्टी चलाएँ, वो अपनी पार्टी के निर्णय लें। रही बात निशिकांत दुबे जी के विशेषाधिकार हनन, तो उस पर जब भी कोई मेरे पास स्पष्ट उत्तर होगा मैं जरूर दूँगा, अभी नहीं है मेरे पास।
एक सवाल है मेरे पास। जो कल नॉर्थ ईस्ट के रिजल्ट्स आए हैं, how do you think this will impact the Rajasthan election and the Rajasthan results? I'm asking you because we are also from Rajasthan. Considering all the, the entire background of the leadership not taking any decisions there and the situation of total chaos in the state.
There is no chaos in Rajasthan.
No, no, I am asking in the context of how Northeast will impact Rajasthan.
Fair enough, I have understood. No, there is no, first of all, there is no chaos in Rajasthan. I am, in the chaos is in the minds of people who think there is a chaos. There is definitely no chaos. Our vote share has gone up substantially in the northeastern states, on all the three north, northeastern states, if you see the results. And I don't see one state affecting the other. We are in a very vibrant, robust democracy, where in 2015, you see what happened in Delhi, Vidhan Sabha election, and you saw what happened in 2014 in the Lok Sabha election on the seven seats of Delhi. So it's a, the same city, the same state, two different elections within a span of one year will show you a different result. So you cannot say that results of Northeast will have any, any impact on Rajasthan.
Sir sir G twenty
So you are, you are confident of winning Rajasthan?
Absolutely confident.
G twenty को लेके यूएस कह रहा है
Thank God 23 नहीं पूछ रहे आप।
जी ट्वेंटी को लेके सर यूएस कह रहा है कि रशिया यूक्रेन वॉर से पूरी जो बैठक है वो प्रभावित रही है और इंडिया चेयर है, लगातार ये कोशिश रही है भारत की कि यूक्रेन वॉर पर ना शिफ्ट होके फोकस मुद्दों पर रहे, फर्टिलाइजर से लेके बाकी। क्या आपको लगता है not the era of war जो मोदी जी ने बाली में कहा था और उसको काफी विदेश मंत्रालय ने भी भुनाया था कि मोदी जी की लाइन ली है ने, वो यहाँ पे दिल्ली में जब बैठक हुई है विदेश मंत्री की तो कहीं ना कहीं भारत रहा है वो।
कोई भी ऐसा कारण, कोई ऐसा कारण हमें नहीं देना चाहिए जिससे कि कोई और देश हम पर हावी होकर हमें सलाह देने लगे।
जयशंकर ने भी एडमिट किया है।
हम अपने आप में पिछले 70-75 सालों में एक हमने जगह बनाई है विश्व में, और पूरा विश्व दांतों तले उंगली दबाकर भारत की लोकतंत्र की सफलता को देखता है, भारत की विदेश नीति की सफलता को देखता आया है। मुझे लगता है कि हमारी सरकारें बदलती रहती हैं, किसी भी सरकार को हमारी विदेश नीति की जो ताकत है उसको न कम आंकना चाहिए न कम करना चाहिए।
बशर्ते विदेश नीति एक अडानी जी के लिए ना बन जाए। नहीं नहीं, बशर्ते आपने विदेश नीति की बात करी, एक सेकेंड, आपने विदेश नीति की बात करी, विदेश नीति एक कारोबारी को लेकर दुनिया भर में घुमाया जाए हवाई जहाज पर और उनको जगह जगह जाके कॉन्ट्रैक्ट दिलाया जाए, विदेश नीति ये नहीं हो सकती है।
नहीं, नहीं बोलिए ना प्लीज।
Your counsel, Assam government's counsel has told the Supreme Court that your means apology is a tac- tactical submission.
I don't, I won't, I won't comment, I won't, I will not make a single comment on a matter which is sub judice.
Refrain from that.
I, out of respect for the law of and for the Honorable Supreme Court, I will not make a comment.
Rahul ji, Rahul ji के जो कैम्ब्रिज में लेक्चर है उस पर बीजेपी ने आरोप लगाया है कि विदेशी धरती पर जाके
No, I have many things to say.
हम्म, दोनों बोलते।
अपमानित कर रहे हैं भारत को, उस पर क्या?
पहले भारतीय जनता पार्टी को हम सलाह देते हैं कि इस तरह की हरकतें बंद कर दें कि जिसका चर्चा करने से भी शर्म आ जाती है, तो ऐसी हरकतें करना ही बंद कर दें तो हम चर्चा करना बंद कर देंगे। आपको इजराइल की मदद लेकर, जो कि आरोप है आप पर, तो यही है ना कि इजराइल की मदद लेकर आपने विपक्ष के नेताओं, अपने ही कुछ खुद अपने ही नेताओं पर जासूसी की उनके फोन्स के माध्यम से, तब नहीं शर्म आती इनको। उस पर चर्चा हो जाए तो शर्म आ जाती है इनको। ये सोचते हैं कि बीबीसी पर रेड मारेंगे तो इंग्लैंड को पता ही नहीं चलेगा जब तक कि हम उसके बारे में चर्चा नहीं करें। देखिए, there is, we are living in a different era. We are not living in the seventeenth और eighteenth century where news travels at the speed of a camel cart और at the speed of a pigeon. Now, if I am talking to you right now, anybody sitting in Papua New Guinea can also hear me out. Why don't they understand? Or they may, I'm sure they understand, but they think no one else understands. You go on the foreign soil and make fun of the country that people were ashamed of being born as Indians, तब नहीं आपको शर्म आती।
आप जिस तरह की गतिविधियों में लिप्त होते हैं, पहले उस पर थोड़ा शर्मा जाइए, हम उस पर चर्चा करना बंद कर देंगे ताकि आपको शर्म नहीं आए। पहले ये गतिविधियाँ बंद कीजिए। मेरी कुलीग सुप्रिया जी भी इस पे कुछ कहना चाहती।
मेरा सिर्फ ये कहना है कि मैंने सुने वो मूर्खतापूर्ण बयान जो आईएनबी मिनिस्टर अनुराग गोली मारो ठाकुर ने दिए हैं। पहले तो मैं उनको सलाह देती हूँ कि कैम्ब्रिज का वो एक घंटे एक मिनट का वक्तव्य जरूर सुनिएगा, आपके नयन चक्षु, आपके ज्ञान वृद्धि होगी थोड़ी। दूसरा मैं ये कहना चाहती हूं कि ये जो आरोप लगाया जा रहा है कि विदेशी सॉइल पर जाकर शंघाई में, टोरंटो में, कैलिफोर्निया में, सियोल में, अबू धाबी में जाकर प्रधानमंत्री ने जो जो वक्तव्य इस देश की घरेलू घरेलू राजनीति, इस देश के प्रमुख विपक्ष पार्टी के लिए दिए हैं, अगर हम उसके बारे में चर्चा करने लग जाएँ तो भाजपा को छुपने की जगह नहीं मिलेगी। और अगर वो राहुल गांधी जी का वो एक घंटे एक मिनट का visiting fellow at Cambridge Judge Business School का लेक्चर सुनेंगे तो उनको समझ में आएगा कि उन्होंने डेमोक्रेसी के, लोकतंत्र के बारे में बात करी है। उन्होंने आप जैसे न्यूज़पेपर, आप जैसे न्यूज चैनल्स को अपनी स्लाइड पर उनकी हेडलाइन दिखाते हुए कहा है कि कैसे मीडिया, कैसे विपक्ष, कैसे जुडिशरी को इंटिमिडेट किया जाता है। वो बता रहे हैं कि कैसे लोकतंत्र में इन एजेंसीज का निष्पक्ष रहना और निडर रहना जरूरी है। मुझे तो लगता है वो लोकतंत्र को मजबूत करने की बात कर रहे हैं। आपको उनसे सीखना और समझना चाहिए। जब वो ये कह रहे हैं कि India is an asset at the world stage of democracy, तो वो आपके लोकतंत्र के, हमारे लोकतंत्र की बात कर रहे हैं। आपको तो इसके बारे में खुश होना चाहिए, बजाय खुश होने के आप इधर उधर की बात करते हैं। वो तो ये कह रहे हैं कि हमारी फॉरेन पॉलिसी जो नाम पर आधारित थी आज तक चल रही है वो अच्छी है। वो ये कह रहे हैं कि जो दुनिया दो सुपर पावर्स अमेरिका और चीन की खींचातानी चल रही है, उसमें भारत एक बहुत बड़ा पावर बन के उभर सकता है और उभरेगा। इसके बारे में बजाय ताली बजाने के, सराहना करने के, आपको लगा इस पे पीछे पड़ जाओ। तो जो लोग मंच से खड़े होकर गोली मारो के वक्तव्य देते हैं और फिर राज्य मंत्री से कैबिनेट मंत्री बन जाते हैं, वो इस वक्तव्य का मर्म ही नहीं समझ पाएँगे। तो उनको मैं थोड़ी सी सलाह देती हूँ, पूरा वक्तव्य समझिए, सोचिए, अपने बच्चों को भी कुछ समझाने लायक बनिएगा।
Pawan sir, in, in Delhi, two of the former uh, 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 ministers are in jail, and uh, the new minister, the, the new leader of the Aam Aadmi Party who is going to be inducted in uh, the minister um, in the ministry has been uh, caught and saying, and there is a video that has been recorded. He said that don't be afraid of jail. Jail is a lot of fun. Jail is under Delhi government, and many colleagues are inside. They are looking, uh, they are having fun.
How do you see these statements coming from?
That's a very sad thing. I didn't hear. I mean, I just heard it from you. But we've all seen the videos that came out uh, in November and December of uh, Mr. Satyendra Jain. And I've been a part of the Delhi government for 15 years. Jail was under the chief minister then, Mrs. Sheila Dikshit. Never seen this kind of an atmosphere where corruption is so deeply entrenched in the prison administration that they can get away by making such a comment with, with such brazen confidence. It's shameful.
Sir, Mamata Banerjee के ही बयान से एक चीज सवाल खड़ा होता है कि आप लोग आपके पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष कह रहे हैं कि फॉर्मुलेशन करना है 2024 के लिए अपोजिशन यूनिटी की बात कर रहे हैं। वहाँ ममता बनर्जी मतलब टीएमसी एक दूसरी बड़ी बात सामने रख देती है, एकला चलो की बात। आम आदमी पार्टी कहती है दिल्ली के अंदर घर घर जाएंगे, जो इंदिरा गांधी ने किया वही नरेंद्र मोदी कर रहे हैं, वो भी आपके एक दूसरे कैंप में दिखाई दे रहे हैं। तो आपको नहीं लगता कि इन सब बातों से जो आप लोग कोशिश कर रहे हैं उसको झटका लगता है?
झटके वाली बात आप क्यों कर रहे हैं जब हमारे दो शब्द बड़े स्पष्ट हैं, लाइक माइंडेड, समान विचारधारा के दल। झटका तब लगता है जब समान विचारधारा के दल ऐसी बात करें।
सर, कारण उसका ये है कि जब अभी तेरह तारीख से सेशन चलेगा, जब आप लाइव
मैंने जवाब दे दिया, समान विचारधारा के दल अगर ये हैं तब झटका लगेगा।
सर यही बैठे होते हैं आपकी समान विचारधारा की पार्टियों की बैठक में राज्यसभा के अंदर यही यही बैठे
ये वक्त बताएगा, लोग बताएंगे।
Got 1.8 billion.
हम समान विचारधारा के दलों के लिए हमारी खिड़की दरवाजे खुले हैं।
पवन जी एक सवाल है, क्या आप मानते हैं कि आम आदमी पार्टी को जिस तरह से आप लोग बीजेपी की बी टीम मानते हैं, वैसे ही टीएमसी को भी आप लोग बीजेपी की बी टीम मानते हैं?
तेरह तारीख को बुलाएंगे आप नरेंद्र मोदी राज्यसभा के
मैंने कुछ कहा नहीं, समान विचारधारा की बात करेंगे, उस पर कोई समझौता नहीं होगा। हम विचारधारा पर समझौता बर्दाश्त नहीं करते, ना होने देंगे।
Supriya ma'am, Gautam Adani Group has got investment from a US-based firm for worth uh, 1.87 billion. What do you have to say on this?
No, I think they've denied this report. You're wrong there. They've denied the report on baseless speculation. ये मार्केट में चल रही थी खबर और कुछ स्टॉक मैनिपुलेशन कल भी हो रहा था। उस ग्रुप ने स्टेटमेंट लगा के डिनाई किया इस रिपोर्ट को।
I think आपको हिंदी में और इंग्लिश में दोनों में बोलना है, because सब जगह चल रहा है।
ये जो एक रिपोर्ट आ रही है कि बड़ा इन्वेस्टमेंट आ रहा है अडानी ग्रुप में और ये मार्केट के पंटर्स चला रहे हैं और स्टॉक मैनिपुलेशन की कोशिश करी जा रही थी, जहां तक मेरी जानकारी है अडानी ग्रुप ने कैटेगोरिकली इसको डिनाई किया है और कहा है कि ये बेसलेस स्पेकुलेशन है मार्केट में। तो मुझे लगता है कि जब तक इसकी पुष्टि स्वयं अदानी ग्रुप ना करे, इधर उधर करना इसके बारे में गलत होगा, क्योंकि ये स्टॉक मैनिपुलेशन की ओर जाता है, ये इनसाइडर ट्रेडिंग तक भी जा सकती है बात, जो एक क्रिमिनल ऑफेंस है इस देश के कानून के आधार पर।
Even the LIC shares Gone down in the last few days.
हमारे नेता ने लगातार यह सवाल पूछा था, यही सवाल हमने सदन में पूछा, यही सवाल हमने बाहर पूछा कि जिस अडानी समूह में इस देश के प्राइवेट म्यूचुअल फंड्स जो बेस्ट फंड मैनेजर्स होते हैं वो इन्वेस्ट नहीं कर रहे थे, एलआईसी को क्या पड़ी थी इन्वेस्ट करने के लिए? और एलआईसी का इन्वेस्टमेंट अब नेगेटिव हो गया। उन्होंने उनतीस हजार करोड़ रुपए लगाए थे, उस उनतीस हजार करोड़ रुपए की वैल्यू कम हो गई है। मतलब एलआईसी ने जिन 30 करोड़ पॉलिसी धारकों का पैसा इसमें लगाया था वो पैसा डूब गया है। अस्सी हजार करोड़ रुपए कम हुए एलआईसी की मार्केट वैल्यू में तब से। एलआईसी का शेयर एक साल में सबसे निचले स्तर पर चल रहा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि एलआईसी ने अडानी समूह के इन शेयरों को खरीदने के लिए और ऊंचे दाम पर खरीदने के लिए भारत के महारत्न और नवरत्न कंपनी जैसे एनटीपीसी और पावर ग्रिड जैसे स्टॉक्स को बेचकर खरीदा गया है। ये सारे सवालों के जवाब एक जेपीसी ही दे पाएगी और इसीलिए हम लगातार जेपीसी की मांग करते हैं कि चाहे एसबीआई हो चाहे एलआईसी हो, इतने बड़े नुकसान के बावजूद एफपीओ में 525 करोड़ रुपए लगाकर क्यों खड़े हुए थे? ये सब अपने आप में गहन सवाल है जिसका जवाब सिर्फ और सिर्फ जेपीसी के माध्यम से आ सकता है। धन्यवाद, thank you.
धन्यवाद। हाँ हाँ कर दो।
क्या करेगा?
इसमें सुप्रिया जी का भी नाम।